Anita ki Indian Rasoi में आज बन रही है मखानों की खीर। खाने में बहुत टेस्टी होती है।
Anita ki Indian Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
मखानों की खीर बनाने के लिए एक पैन में हम एक चम्मच देसी घी का इस्तेमाल करेंगे। फिर टू कप्स लिए हैं मैंने मखाने। वेट से देखेंगे तो पचास ग्राम है। तो पचास ग्राम मखानों को हम पैन में डाल के एक मिनट के लिए धीमी आंच पे रोस्ट कर लेंगे। मखानों की खीर खाने में तो टेस्टी होती होती है, साथ में मखाने जो होते हैं एंटीऑक्सीड से भरपूर होते हैं, इसलिए इम्यूनिटी पावर को स्ट्रॉन्ग रखते हैं। अगर सुबह सुबह ब्रेकफास्ट में हम यह खीर खा के जाएं तो सारा दिन हमारी इम्यूनिटी पावर स्ट्रॉन्ग रहेगी। और अगर मखानों के साथ दूध मिल जाए तो फिर क्या कहने, क्योंकि मखाने और दूध अगर दोनों इकट्ठे हो जाएं तो दोनों में जो है पोटैशियम और मैग्नीशियम की अच्छी मात्रा होती है, जो हाई बीपी को सामान्य रखने में मदद करती हैं। में हमने आधा लीटर दूध ऐड कर दिया है। अब इस दूध को डालने के बाद हम इसको पाँच मिनट के लिए मीडियम आंच पे पकाएंगे। पहले हम ना गैस का फ्लेम थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे और जैसे ही दूध में उबाल आ जाएगा फिर इसको मीडियम आंच कर देंगे। फिर इसमें मिलाएंगे हम दो इलायची, इसको मैंने कूट के डाला है, और हल्का सा पिंच हल्दी पाउडर, क्योंकि सर्दी का महीना चल रहा है, अगर हल्दी डालेंगे तो स्वास्थ्य के लिए और भी हेल्दी होगा। और फिर इसमें चार टेबलस्पून डाली है मैंने देसी चीनी, शुगर, और साथ में दो चम्मच ऐड कर रही हूँ मैं मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से इसकी थिकनेस बरकरार रहेगी और गाढ़ी गाढ़ी खीर बनके आएगी हमारी, जो कि खाने में और भी टेस्ट इसका इंक्रीज़ करेगी। बाकी यह ऑप्शनल है, अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। टोटल चार पाँच मिनट में बनके खीर रेडी हो जाती है। तो देखिए मखाने थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं। इस स्टेज में मैंने इसमें बादाम और किशमिश का ड्राई फ्रूट बारीक काट के डाल दिया है। इनको भी हम पका लेंगे। थोड़े से मखाने जब सॉफ्ट हो जाए तो इस तरह से हम करछी से थोड़ा सा इसको तोड़ देंगे हल्का हल्का। हृदय को स्वस्थ रखने वाली खीर बनके रेडी हो चुकी है। अब इस स्टेज पे हम गैस बंद कर देंगे और इसको थोड़ी देर के लिए हम ठंडा होने के लिए रख देंगे।
तो ठंडा होने के बाद देखिए कितनी गाढ़ी हो चुकी है। अब इनको हम सर्व करेंगे। इसको आप ब्रेकफास्ट में ज़रूर बनाएं या फिर लंच में भी आप खाने के साथ इस मीठी रेसिपी को ज़रूर बना सकते हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी हो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। यह खीर टेस्ट के साथ साथ काफ़ी हेल्दी भी है, तो इसे बनाना तो बनता है। तो एक बार तो इसको ज़रूर ट्राई करें और पूरी फैमिली को इसका टेस्ट दिखाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये खीर, मखाना खीर कैसी लगी है और आपके कैसी बनी है। तो इसी के साथ मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद, जय भारत।